A letter to God कहानी के लेखक जी एल फुएंट्स हैं। वो उस समय के महानतम लेखकों में से एक थे। वो एक मैक्सिकन कवि, उपन्यासकार और पत्रकार भी थे। कहानी ईश्वर में निर्विवाद विश्वास होने के विचार के इर्द गिर्द घूमती है। यहाँ कहानी एक लैटिन अमेरिका के देश में घट रही है। लेंचो, एक किसान जो इस कहानी का नायक है, भगवान को एक पत्र लिखता है। पत्र में वो सर्वशक्तिमान से मदद चाहता है क्योंकि उसे पता चलता है कि उसकी पूरी फ़सल विनाशकारी ओलावृष्टि में नष्ट हो गई है। यद्यपि उसकी इच्छाएँ आंशिक रूप से पूरी हो जाती हैं, यदि पूरी तरह से नहीं, परंतु अंत में वो कृतज्ञ नहीं रहता है। इसके अलावा वह पोस्ट मास्टर्स की ईमानदारी और विनम्रता पर भी सवाल उठाता है। हालाँकि वो एकमात्र ऐसे प्राणी थे जिन्होंने वास्तव में भगवान के नाम पर पैसों में उसकी मदद की थी। लेंचो एक समर्पित किसान था। वो इस साल एक अच्छी फ़सल की उम्मीद कर रहा था, परंतु उसकी उम्मीदों के विपरीत एक ओलावृष्टि आई और उसकी पूरी फ़सल को नष्ट कर गई। लेंचो बहुत दुखी था। हालाँकि उसका ईश्वर में विश्वास बहुत दृढ़ था और वो निश्चिंत था कि भगवान उसकी मदद अवश्य करेंगे। साथ ही एक बहुत ही सीधा साधा सा इंसान था लेंचो। यद्यपि खेत पर लंबे समय तक काम करते हुए वो लिखना जानता था, इस प्रकार उसने भगवान को एक पत्र लिखा। पत्र में उसने भगवान से सौ रुपये भेजने के लिए कहा। उस समय वो पोस्टऑफिस गया और उसने अपना पत्र पोस्ट बॉक्स में डाल दिया। डाकिए ने पत्र पेटी से पत्र निकाला और जब उस पर लिखे संबोधन को पढ़ा तो खूब हंसा। उसके अलावा जब वो पत्र पोस्ट मास्टर के पास गया तो उस पर लिखे संबोधन को पढ़कर पोस्ट मास्टर भी खूब हंसा। पर जब उसने पत्र के अंदर लिखे सार को पढ़ा और समझा तो वो बहुत गंभीर हो गया। उसने इस व्यक्ति की सराहना की जिसने परमेश्वर पर निर्विवाद विश्वास किया और पैसों के मामले में उसकी मदद करने का भी फैसला किया। उसने डाकघर के कर्मचारियों को दान देने के लिए कहा। इसके अलावा उसने अपने वेतन का एक हिस्सा भी लेंचो को दिया। हालाँकि भी लेंचो द्वारा अनुरोध के अनुसार सौ रुपये की जगह सिर्फ़ सत्तर रुपये एकत्र करने में ही सक्षम रहा। पोस्टमास्टर ने पैसों को एक लिफाफे में डाला और उस पर लेंचो का नाम लिख दिया। रविवार को लेंचो एक बार फिर डाकघर में गया। उसने पूछा कि क्या उसके लिए कोई पत्र है। पोस्टमास्टर ने पत्र निकाला और उसे लेंचो को सौंप दिया। लेंचो ने वो लिफाफा खोल कर देखा तो लेंचो को कोई हैरानी नहीं हुई, लेकिन जब उसने उन पैसों को गिना तो वो भगवान पर बहुत क्रोधित हुआ। उसे यकीन था कि भगवान से कोई गलती हो ही नहीं सकती। उन्होंने, उसने कागज़ और स्याही ली और भगवान को एक और पत्र लिख डाला और लेटर बॉक्स में जाके डाल दिया। लेंचो के वहाँ से चले जाने के बाद पोस्ट मास्टर और कर्मचारियों ने वो पत्र पढ़ा।
इसमें लेंचो ने भगवान से शिकायत की थी कि उन्होंने सौ रुपये की जगह उसे केवल सत्तर रुपये ही भेजे हैं। साथ ही उसने भगवान से कहा कि उसमें उनकी कोई गलती नहीं है और इस बार वो बाकी के पैसे भेज दे। हालाँकि उसने भगवान से मेल के माध्यम से पैसों को नहीं भेजने के लिए कहा। उन्होंने कहा कि डाकघर के कर्मचारी बदमाशों के झुंड थे और उसके पैसे उन्होंने चुरा लिए होंगे।